अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? अब इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की थोड़ी बहुत न्यूज़ और कुछ इन्फॉर्मेशन की बातचीत करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारी वीडियो YouTube Facebook कहीं भी देख रहे थे पेज को फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो। और कुछ भी आपको पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। कुछ भाइयों का कमेंट्स जो मैं कि देख रहा हूँ, कुछ जो सिमिलर कमेंट, मतलब एक जैसा जो कमेंट होता है वो ऑलरेडी जवाब यूट्यूब पर मैंने बताया हुआ है, लोगों को कमेंट का भी जवाब बता रखा हूँ। तो कुछ सवाल ऐसे भी होते हैं जिनका जवाब भी बताना ज़रूरी है, तो आप सबको इंशाल्लाह बताता हूँ मैं जवाब। पहले हम बातचीत करेंगे जितने भी इंडियंस सऊदी में रह रहे हैं, मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहूँगा। अगर आप कफ़ील या कंपनी से बातचीत अपना ढंग आपका सही है और आपके कफ़ील का सही नहीं है, तो जिस तरीके से कफ़ील जो रंग में ढल रहा है उस रंग में हमें नहीं ढलना है, लेकिन हमें अपना एटीट्यूड बरकरार रखना है। कई लोगों का मेरे पास में कमेंट है, जावेद भाई सऊदी लोग ऐसे ही होते हैं क्या, वो अपने हर अपनी बात मनवा लेते हैं, हम कभी सैलरी बढ़ाने के लिए बोलते हैं तो हमें प्रॉब्लम करते हैं, हम कभी छुट्टी मांगते तो हमें प्रॉब्लम करते हैं। खासकर ये प्रॉब्लम हाउस ड्राइवर के साथ होती है। ज़्यादातर लोगों को कफ़ील के हिसाब से चलने के बावजूद भी हमें उस तरीके की फैसिलिटी नहीं मिल पाती है। देखो मैं ना मैं दम्माम में काम करता था, अलहसा में, तो मेरा जो ड्यूटी था वो हाउस ड्राइवर का था और मुझे ना दुकान पे काम लगा दिया गया। जब दुकान पे काम लगा दिया गया तो दुकान पे काम लगाने से पहले मुझे घर में हाउस ड्राइवर का काम में बुलाया गया था। तो मुझे घर सफाई किया गया, फिर पेड़ कटवाया गया, हर चीज़ कराया गया। करना पड़ता है घर में जब मजबूरी होती है ना, सारा काम करना पड़ता है। मैंने तीन महीने तक कुछ नहीं बोला। जब मेरा इकामा बन के आ गया तब मेरा मुंह खुला, मैंने कहा मैं काम नहीं करूँगा। तब उसने कहा कि मैं मैंने उनको कहा कि ये जो काम मैं कर रहा हूँ ये मेरा काम नहीं है, मैं ड्राइविंग में आया था, मुझसे ड्राइविंग करवाओ, कहीं भी ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। मेरा इकामा बना, लाइसेंस बना, सब कुछ कंप्लीट हो गया। फिर मेरी ड्यूटी लगी स्कूल जाने की। फिर मेरा एक्स्ट्रा वर्क जो इस्तेमाल हुआ था पहले, उसके लिए मुझे सौ दो सौ रियाल एक्स्ट्रा मिलना शुरू हो गया। फिर मैं दुकान पे काम करने लग गया, तो जो सैलरी मेरी ग्यारह सौ रियाल थी वो सैलरी मुझे सत्रह सौ अट्ठारह सौ रियाल मिलने लगी। बट वहाँ पे ओवर टाइम का सिस्टम कुछ नहीं था। कभी बारह घंटे ड्यूटी कर रहा हूँ, कभी चौदह घंटे ड्यूटी कर रहा हूँ, कभी आठ घंटे ड्यूटी कर रहा हूँ, कभी ड्यूटी ही नहीं कर रहा हूँ। तो अपना आवाज़ बुलंद रखना पड़ेगा आपको एज टाइम पीरियड के हिसाब से। आप अगर जिस काम में जा रहे हो, देख लो कफील किस काम में आपको ज़्यादा पसंद कर रहा है, उसी काम को थोड़ा पसंद करने दो, करने दो, आदत लगवाओ। इसके बाद फिर अपनी आवाज़ उठवाओ कि हाँ अब मेरा इसमें नहीं हो पा रहा, प्रॉब्लम हो रही है। सेम टू सेम ये मेरे भाई के साथ भी हुआ है, और जो मैंने आपको पहले बताई सेम टू सेम वही सिस्टम के हिसाब से। खैर अभी उसकी सैलरी ठीक है।
तो आपका जो एटीट्यूड है वो बरकरार रहना चाहिए। जिस चीज़ का आप आदत शुरू से लगा दोगे वो चीज़ का आदत सऊदी लोगों को आगे भी लगा रहता है। ये अक्सर मैं बोलता हूँ, वीडियो में बहुत कम बोला हूँ, लेकिन जिनसे मैं मिलता हूँ, साथ में कभी मिल लिया तो मैं उनको ज़रूर बोलता हूँ, जैसी आप आदत बनाएंगे वैसा ही आपका कफील आपका आदत रखेगा। जब मैं रियाद गया तो रियाद में मैडम मेरे को अपनी माँ के ले जाती थी सो शाम के आठ बजे, ठीक है, रात के आठ बजे, रात के दो बजे एक बजे आती थी। तब तक मैं बैठा हुआ हूँ गाड़ी में। मैंने पहले दिन ही मैंने ठान लिया, मैडम मैं यहाँ पे बैठा नहीं रहूँगा, मैं पाँच किलोमीटर घर में मेरा दूर है, मैं खाना बनाना है, मेरे को सोना है, मेरे को सुबह उठना है, तो फिर खाना कौन बना करके देगा, मैं अभी जा रहा हूँ घर, जब आपको ज़रूरत लगे मुझे बुला लेना। मेरा कफील बोला हाँ ठीक है मोहम्मद तू आ जा। पहले दिन जो मैंने इस्तेमाल किया वो लाइफ टाइम, आज तब तक मैं रहा सऊदी में तब तक मेरा वही सिस्टम चलता रहा। जिस चीज़ को आप जो आदत बनाओगे वही चीज़ चलता रहता है। और कुछ आदत बिगाड़ने में हमारा भी हाथ है, हम कफील की बात नहीं मानते, कफील का काम जो करना होता हम वो नहीं करते ठीक से, इसको लेकर के कफील इरिटेट हो जाता है। ज़्यादातर इरिटेट पता कब होता है? इरिटेट मतलब गुस्सा। कफील लोग छुट्टी में भेज देते हैं अजनबियों को, जैसे कि मुझे भेज दिया, फिर छुट्टी जाने के बाद बंदा रिटर्न नहीं जाता था और गुस्सा आ जाता है। सेम टू सेम मेरी जगह पे रख लो तो कफील थोड़ा और हार्ड हो जाते हैं। यही रीज़न है जो कफील हार्ड हो जाते हैं, हमारी बात नहीं मानते। बट आपको अपना बात मनवाने के लिए किसी न किसी हाल में आपको कफील की एक कमजोरी <laughs> ढूंढनी पड़ेगी, देन आप उसको सक्सेसफुल बना सकते हो। आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन के हिसाब से कुछ समझ में भी आ गया। जावेद भाई वीडियो में आपने इतना चार मिनट ले लिया, न्यूज़ बताया ही नहीं आई, न्यूज़ बताता हूँ यार, आप लोग भी ना गुस्सा हो जाते होगे। न्यूज़ बताऊंगा। कल मैंने न्यूज़ शेयर की थी कोरोना को लेकर के, तो इंडिया में कोरोना का कहर जारी हो चुका है, लेकिन इतना गुस्सा करने की और घबराने की ज़रूरत नहीं है और कोई फ्लाइट व्लाइट बैन वैन नहीं होगा। मैंने ऐसा ही लिख दिया था, माफ़ी चाहूँगा, सॉरी। और यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको शेयर करना चाहूँगा जो कि ये देख सकते हैं, एक आदमी जो कि सीरियन है, ट्रैवलर है, ये रियाद में कुछ इन्होंने गलत हरकत की तो इनको गिरफ्तार किया गया है रियाद एयरपोर्ट से ही, ठीक है, और इसको सऊदी से बाहर निकाला जाएगा जब आज़ाद की तरफ से ऐलान किया गया है। Syrian traveller was arrested at King Khalid airport in Riyadh. He tried to leave the kingdom with a forged passport. इसके पास पासपोर्ट नहीं था और ये सऊदी से बाहर जाना चाहता था, बट इसे अब भेज दिया गया है और इसे पकड़ लिया गया। अगली अपडेट में बात करूंगा जो कि हमारे बहुत भाइयों लोगों का कोरोना के लेकर के न्यूज़ है। देश में कोरोना के फिर बड़े मामले, केंद्र सरकार बहुत ज़्यादा सतर्क हो चुकी है और कोरोना की टेस्टिंग भी बढ़ाई गई है। आज की कोई रिपोर्ट नहीं है कितने केस आए क्या है नहीं आए, क्योंकि ये डेली बेस पे रिपोर्ट शेयर नहीं करेंगे। अभी सऊदी के अंदर ऐसा कोई न्यूज़ व्यूज़ नहीं है, कहीं से भी कुछ नया वायरस भी है तो इन्होंने दबा के रखा है। अगर उमरा हज के लिए जा रहे हैं तो मास्क लगाकर जाइए, सेफ्टी आपकी ज़रूरी है। अगली अपडेट, अपने जीजा और भतीजी को कार से कुचलकर मारने वाले सऊदी शख्स को मौत की सज़ा। ये न्यूज़ कहाँ का? ये न्यूज़ मक्का का है। मक्का के शहर में एक सऊदी ने अपनी ही भतीजी और अपने ही छोटे भाई को, अपने जीजा जी को, बहनोई साहब को कार से कुचल दिया और इनको देख लो मौत की सज़ा सुनाई गई है, जबकि माँ की गोद में मौजूद एक साल की भतीजी बच गई। मंत्रालय का कहना है कि कानूनी कार्रवाई की जाए और टीम ने कहा अरेस्ट किया जाए इनको, और सारे सबूत अदालत की तरफ से न्यूज़ आई है कि इनको मौत की सज़ा सुनाई जाए। भाई कोई सा भी घटना करो, दो चार पाँच साल का केस नहीं होता है, यहाँ पर सीधा मौत की सज़ा सुनाई जाती है। अगली अपडेट रियाद, रियाद की बात कर रहा हूँ। रियाद में जो कि आप कल देखा होगा आपने, बहुत सारे क्लिक हुए होंगे फ़ोटोज़, क्योंकि बहुत सारी लाइट्स जली होगी। नूर रियाद फेस्टिवल मनाया जाता है सऊदी में। इन्होंने छः पुरस्कार जीते हैं गिनीज बुक रिकॉर्ड में। कल नहीं, कल से दो दिन पहले भी मनाया गया होगा, हर दिन रियाद में होता रहता है। तो भाई साहब इन्होंने गिनीज बुक में नाम दर्ज कर लिया है, ज़्यादा डिज़ाइन वाली लाइट्स को शेयर करने का नूर रियाद में इन्होंने हासिल कर लिया है। अगली अपडेट, कुछ जो कर दिखाने का जुनून होता है ना, वो कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो पूरा ना कर सके। रियाद से शुरू हुई मक्का की सफ़र में, मक्का के सफ़र में ये भाई साहब विकलांग है और इनकी गाड़ी देख लो, ये चलाते हुए पहुंच गए मक्का। कुछ भी असंभव नहीं है जब आप विकलांग हो। तीन हज़ार किलोमीटर का सफ़र इन्होंने तय किया है और अल्हम्दुलिल्लाह सही सलामत पहुंच गए हैं घर। व्हील चेयर के सहारे इन्होंने तीन हज़ार किलोमीटर का सफ़र किया है और क्या बात है, बहुत बेहतरीन। अल्लाह और आपको कामयाब दे। इसी को मैं एक बात और बोलूँगा कि हमारे इंडिया के साइकिल बाबा भी रियाद में साइकिल से सफ़र कर रहे हैं। रियाद नहीं, रियाद, जद्दा, दम्माम, मक्का, हर जगह साइकिल से सफ़र कर रहे हैं। साइकिल बाबा जानते हैं उनको, जानते होंगे आप, सफ़र कर रहे हैं। अगली अपडेट रियाल रेट, तो भाई साहब बाईस रुपये बीस पैसे के आसपास करेंसी चल रही है। अगर आप भेजोगे रेट यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर आप किसी भी, किसी से भी भेजोगे, एस टी सी पे से, अलराजी से, किसी भी बैंक से, तो आप, आपको इक्कीस, साढ़े इक्कीस, बाईस, साढ़े बाईस के आसपास में करेंसी मिलने वाली है। ठीक है, अगली अपडेट मैं शेयर करूंगा। ये वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। ये वीडियो पे मैंने न्यूज़ बनाई थी कुछ दिन पहले। ये भाई साहब जो है आईफोन बेच रहे हैं, पचास रियाल से शुरू किया है और ग्यारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ रियाल पे बेच रहे हैं। आईफोन चौदह है इनके हाथ में, आईफोन चौदह। ठीक है, अब ये असली है या नकली, अगर आप लोग इनकी वीडियो खुद लाइव, जैसे कि ये लोग देख रहे हैं ना, अगर आप इस जगह पे सामने खड़े हो तो क्या इनका फ़ोन ओरिजिनल होता है क्या, मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा, या आपने इनसे फ़ोन लिया है कभी। ये वीडियो वायरल हो गई, इसके लिए मैं न्यूज़ में शेयर कर रहा हूँ। ये तो कुछ न्यूज़ आपको शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल लेटेस्ट अपडेट्स के डेली, और कफ़ील को प्यार मोहब्बत से बना कर रखिए तो कफ़ील आपको हमेशा याद रखेगा और आपकी बात मानेगा। मिलते हैं कल की वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।